Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं आपका दोस्त CANADIAN बनिया। आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगा 22 की अप्रैल की PPR TIMELINE एंड साथ में जैसा कि मैं आपको अपडेट बताता हूं वो भी बताऊंगा। सो, दोस्तों, अगर आप भी अपनी PPR का वेट कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट है ताकि आपको भी पता लगे कि आपकी PPR कब आने वाली है। एंड अगर आपकी TIMELINE किसी भी TIMELINE से मैच करती है तो आपको एक आइडिया हो जाएगा कि आपकी PPR भी आने वाली है। सो फ्रेंड्स, बिना देरी किए करते हैं वीडियो स्टार्ट। बट दोस्तों, उससे पहले मेरा चल लीजिए channel subscribe, press the bell icon. If you have any question Dm me, then I will help you by giving answer of your question. कई स्टूडेंट्स मेरे साथ instagram पर जुड़े हुए हैं एंड वो अपने क्वेश्चन शेयर करते हैं एंड मुझसे आंसर लेते हैं। सो, आप भी जल्दी से instagram पर जाइए और फॉलो कर लीजिए और अपना क्वेश्चन मेरे साथ शेयर कीजिए, then I will give answer of your questions. So first PPR की बात करते हैं दोस्तों। फर्स्ट PPR है canada visa फाइलिंग, इनकी नाइनटीन फैब को लगी थी। बायोमेट्रिक इनके 21 फैब को हुए हैं। मेडिकल इनका एंड रिव्यू स्टार्टेड हुआ है सेम डे 28 मार्च को। BVL and PPR इनका आया है 22 अप्रैल को। So thank you, I hope same for the others. Confirmation of online application इनकी 22 मार्च को लगी है। सबमिशन कंफर्मेशन इन्हें 22 मार्च को ही सेम डे आ गई थी। एंड कॉरेस्पॉन्डेंस लेटर 22 अप्रैल को, ओरिजिनल Passport request 22 अप्रैल को आई है इनके पास। जय भोलेनाथ। File 17 March, biometric 21 March, medical updated 15 April, BVL and PPR 2 days आज इनको इनकी PPR रिसीव हुई है, मीन्स 22 अप्रैल को। Confirmation online application 22 March, submission भी 22 मार्च को मिली। बायोमेट्रिक इनके 23 मार्च को, मीन्स वन डे बाद ही हो गए थे। कॉरेस्पॉन्डेंस लेटर इन्हें 22 अप्रैल को मिला एंड ओरिजिनल Passport request इन्हें 22 अप्रैल को, मीन्स वन मंथ के बाद इन्हें अपनी PPR रिक्वेस्ट मिल गई जब से इन्होंने अपनी फाइल लॉन्च की थी। सो, मार्च के रिजल्ट अभी बहुत ही फास्ट आ रहे हैं, मीन्स आप ये कह सकते हैं कि एट टू टेन डेज से अभी तक मार्च के रिजल्ट ही आ रहे हैं। मार्च की फाइल के बहुत ज़्यादा रिजल्ट देखने को मिल रहे हैं इस time. File 8 December, biometric 11 Jan and medical update इनका 1 अप्रैल को हुआ है। PPR इनकी 22 अप्रैल को आई है। सो, दोस्तों, दिसंबर की PPR भी आई है। Finally I got my PPR sir after a very long time, May 2022, May 2021। So सबसे पुरानी PPR भी दोस्तों आई है, मीन्स ओल्ड PPRs भी अभी आ रही है और इनकी PPR तो बहुत ही ज़्यादा लेट आई है जैसा कि आप देख सकते हैं। मेडिकल इनका 17 मार्च 2020 को हुआ था एंड री मेडिकल इनका 19 मार्च 2021 को, क्योंकि वन ईयर में मेडिकल एक्सपायर हो जाता है। सो आपको भी इसके बारे में पता होगा, जिनका मेडिकल एक्सपायर हो गया है उन्हें अपना मेडिकल करवाना ज़रूरी है, क्योंकि इस टाइम C B S A officer medical आपका ज़रूर देखते हैं। अगर आपका मेडिकल एक्सपायर्ड है या आपके जी सी के में वो अपडेट नहीं हुआ है तो वो आपको वापस भेज सकते हैं, तो आपको स्टडी परमिट नहीं देंगे या आपको वर्क परमिट नहीं देंगे। तो इस तरह की प्रॉब्लम्स बहुत आ रही हैं। सो री मेडिकल इन्होंने नाइनटीन मार्च 2021 को कराया। फर्स्ट ऑफर लेटर इनका फिफ्टीन फेब 2020 को आया था एंड फाइल इनकी 28 नवंबर 2020। बायोमेट्रिक इनके 23 मार्च को एंड अपडेटेड भी हो गए थे। उसके बाद medical update and review 20 April and finally PPR 22 April at 12:05 AM। So दो दिन के बाद ही मेडिकल अपडेट होने के बाद इन्हें इनकी PPR आ गई एंड उन्होंने अपनी एवरीथिंग शेयर किया है, क्योंकि इनकी जो PPR आई है वो वन ईयर के बाद आई है, तो एक्साइटमेंट में इन्होंने सब कुछ अपना लिखा है ताकि आपको भी एक कॉन्फिडेंस मिले, ताकि आपको भी एक हिम्मत मिले कि आपकी PPR भी आने वाली है। I applied on 11 March 2020। AIP इनकी 17 अगस्त को आई। सो, एक और केस है जो 2020 का केस है जिसको मार्च में अप्लाई किया था। मेडिकल एक्सपायर ऑन 8 दिसंबर। 8 दिसंबर को इनका भी मेडिकल एक्सपायर हो गया था। री मेडिकल रिक्वेस्ट आई 1 अप्रैल को एंड उसके बाद PPR आई 22 अप्रैल को। सो, इन्होंने भी री मेडिकल की रिक्वेस्ट आई थी पहले कि आप मेडिकल दोबारा करवाइए अपना, तब उसके बाद आपको रिजल्ट देंगे। सो, इन्होंने अपनी रीमेडिकल करवाया, 22 अप्रैल को इनकी PPR आ गई। And I also have refuse study visa one time on eighteen Feb 2020, then at the end today I got PPR। So ये एक रिफ्यूज़ल केस है। रिफ्यूज़ल केस मीन्स इनका 2020 फेब में रिफ्यूज़ल आ गया था एंड उन्होंने 11 मार्च को फिर रीअप्लाई किया एंड उसके बाद इनकी PPR इन्हें 22 अप्रैल को रिसीव हुई है। सो, दोस्तों यही थी आज की PPR ट्वेंटी सेकेंड डेट की, जो कि मैंने आपके साथ शेयर करनी थी। So please like this video and share this video and comment कीजिए कि आपकी PPR आ गई है या नहीं। सो, मुझे भी बताइए। सम बिग अपडेट्स, सबसे बड़ी अपडेट यही है दोस्तों ट्रैवलिंग एंड immigration को लेकर, जो कि मैंने वीडियो अपलोड कर दी है। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखी है तो हाईली रिकमेंड करूंगा मैं कि आपको ये वीडियो बिना देखे मत जाइएगा। बैड एक्सपीरियंस है, फुली डिसअपॉइंटेड है। Don't book this hotels for 3 days quarantine. अगर आपके कोई भी रिलेटिव्स में या फ्रेंड्स में 3 डेज़ का QUARANTINE बुक करने वाला है या कोई भी फ्लाइट बुक करने वाला है तो उसके साथ ये वीडियो जरूर शेयर कीजिएगा ताकि उन्हें भी पता लगे कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। क्योंकि जो 4 गर्ल्स थी वो शेयरिंग में थी और 1 फाउंड होगी कोरोना पॉजिटिव एंड उसका 3 के साथ क्या हुआ, सो, सब कुछ इसमें मैंने उनकी ऑडियो रिकॉर्ड किया है, उन्होंने मुझे स्पेशली इंटरव्यू दिया था। सो आप ये वीडियो हाईली रिकमेंड करूँगा कि सब देखिएगा आप एंड साथ में शेयर कीजिएगा। एंड ये बर्थडे व्लॉग है दोस्तों, जैसे कि मैंने को आपको बताया था कि मैं QUARANTINE में था तो मैंने अपना बर्थडे कैसे सेलिब्रेट किया, अपना केक कैसे बनाया QUARANTINE में, सो कैसे अवेलेबल थिंग्स थी जो मैंने उसी से केक बनाया। तो आप ये वीडियो जरूर देखिएगा कि कैसे मैंने अपने QUARANTINE में बर्थडे पार्टी की एंड कैसे केक बनाया। So thank you guys for watching this video. Next video में मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ। अगर आपका इस वीडियो को लेकर या मेरी और किसी वीडियो को भी लेकर कोई भी डाउट है तो आप मुझे instagram पर Dm कर दीजिए, then I will solve your doubt. And अगर आप मेरे साथ पर्सनली इंटरव्यू करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टा पर Dm कर दीजिए कि मैं अपना ट्रैवलिंग एक्सपीरियंस शेयर करना चाहती हूँ। Then we arrange a meeting and we talk with each other. So thank you guys, next video में मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट टॉपिक के साथ।